अस्सलाम वालेकुम। आज मैं अपने चैनल Indian Dastarkhwan में बेहद ही आसान तरीका बताऊंगी chicken shawarma बनाने का, और इतना जल्दी ये बनता है फटाफट से, और खाने में तो बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त है, क्योंकि वो लोग सेकते हैं इसको जैसे चिकन को तंदूर में, और मैंने इसमें भी जैसे स्मोकी फ्लेवर दिया है, मैंने इसको तंदूर में तो सेका नहीं है। बहुत ही ईजी वे बताऊंगी आज इसको बनाने का, तो वीडियो को आप लोग पूरा देखिएगा, पसंद आने पर मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी करिएगा। तो फिर चलिए इस रेसिपी को हम शुरू करते बनाना। तो यहाँ पे देखिए चिकन मैंने लिया है बोनलेस, और छोटे पीस में ही कट कराया है और वॉश कर लिया अच्छे से। 200 ग्राम है ये चिकन। तो इसको हम पहले कुछ मसाला डालकर मैरिनेशन के लिए रखेंगे। तो 200 ग्राम चिकन है, इसमें हम डाल देंगे तकरीबन one third teaspoon red chilli powder और दो चुटकी हम इसमें डाल देंगे हल्दी पाउडर, और वन फोर टी स्पून हम इसमें डाल धनिया पाउडर। ज़रा सा तंदूरी मसाला मैं इसमें ऐड कर रही हूँ, ये भी मैंने वन फोर टी स्पून डाल दिया है, थोड़ा ज़्यादा डाल दिया है जिससे कि टेस्ट बढ़ेगा चिकन का। और कॉर्नफ्लोर भी हम इसमें थोड़ा ही से ऐड करेंगे, तो एक टेबल के स्पून बस मैं डाल देती हूँ। तो कॉर्नफ्लोर को आपने बस थोड़ा ही सा ही ऐड कर लेना है, और ज़रा सा बेसन ऐड कर रही हूँ ताकि थोड़ी कोटिंग रहे चिकन के पीसेस पे। और नमक डाल देंगे इसमें हम टेस्ट के अकॉर्डिंग। ज़रा सा चाट मसाला भी पाउडर मैं डालूंगी जिससे कि टेस्ट बढ़ेगा, चटपटा सा रहेगा चिकन हमारा। तो जो जो मसाला मैं आपको बता रही हूँ ये सब आप डालिएगा, और इसको हम मिलाएंगे और रख देंगे आधे घंटे के लिए मैरिनेशन के लिए। तो आप चाहें तो थोड़ा सा लेमन जूस भी इसमें ऐड कर सकते हैं। लेमन जूस डालिएगा और इसको मिला देने के बाद इसमें हम डाल देंगे one teaspoon ginger garlic paste. तो एक बार और हम इसको मिलाएंगे और काफ़ी अच्छे से जब ये मिल जाए तो बस इसको रखेंगे हम मैरिनेशन के लिए। तो बस मिला दिया है मैंने, और इसको मैं ढक कर कवर कर दूंगी, और आधा घंटा जब हो जाएगा तभी हम इसको सेक लेंगे। तो जो तरीका मैं आपको बताऊंगी वो आप देखिए वीडियो में। तो आधे घंटे के बाद कढ़ाई में हम इसको सेक लेंगे। तो कढ़ाई में हम डाल देंगे तकरीबन तीन टेबलस्पून ऑयल। ऑयल हमारा जैसे ही गर्म होगा तो इसमें हम चिकन के पीसेस इस तरह से फैला कर डालेंगे। इस तरह से आप कर लेंगे तो सेक लेंगे तो ये इजी भी बनेगा और फटाफट से बन जाता है। तंदूर को जलाने में और गर्म करने में वक्त भी लगेगा, तो ये इजी तरीका है chicken shawarma को इस तरह से चिकन को सेक लेने में। एक तरह से जब ये सीख जाएगा तो इसको हम पलट देंगे। और इसको मैंने कवर कर दिया था, थोड़ा देर मैंने सीखा है ताकि ये अंदर से कुक हो जाए, सॉफ्ट हो जाए।
तो बस मिला इसको मैं मिलाऊंगी मतलब पलट दूंगी। पलट दें, दूसरी तरफ से भी हम इसको सेकेंगे। और यहाँ पे मैं तब तक आटा को मतलब रोटी बनाने के लिए जो ब्रेड होती है वो लोग ब्रेड कहते हैं और हम लोग अपने इंडियन भाषा में इसको रोटी कहते हैं। मैदा लिया है मैंने, इसमें थोड़ा नमक डालिया है और थोड़ा सा ऑयल डालेंगे ताकि इसमें थोड़ा खस्तापन रहे। अगर मैदा आपसे गूंद लेंगे तो वो थोड़ी रबड़ जैसे जैसी रोटी रहेगी। बस थोड़ा सा इसमें हम सोडा डाल देंगे। अगर आपके पास दही है तो वो डालिएगा। और ये जो मैदा मैंने लिया है, ये मैंने लिया है तकरीबन आधा किलोग्राम। तो इसमें हमारी बनेगी तकरीबन सात से आठ रोटियाँ। बस थोड़ा थोड़ा पानी हम डालेंगे, हल्का गर्म पानी है ये, हल्का गर्म पानी मैंने लिया है और इसको मैं गूंद लूँगी। ये देखिए इसका डो रेडी हो गया। अब इसको भी हम रख देंगे दस मिनट के लिए। तब तक हम चिकन को चेक करेंगे। चिकन ये देखिए हमारा कुक हो गया है, मतलब दोनों तरफ से मैंने इसको सेक लिया है। तो इसको मैं चेक कर लेती हूँ, अगर कहीं ये बाकी रह जाएगा तो इस तरह से मैं इसको चला दूँगी ताकि ये सेट हो जाए। तो बस चिकन हमारा ये हो गया है सेट। और बस इसको तंदूरी जैसे टेस्ट देने के लिए इसमें हम एक कोयला को जैसे मैंने साइड पर रखा है वो मैं दहका रही हूँ, उसको गर्म कर रही हूँ। और कोयले को हमें इसमें स्मोक दे दे, दे लेना है, क्योंकि तंदूर में जैसे कि सेक लेते हैं वो लोग, अब बहुत अच्छा टेस्ट आता है स्मोकी। तो कोयले को मैंने एक बाउल में रखा है और इसको हम थोड़ा जगह बनाएंगे कढ़ाई में, बीच में रख देंगे और ऊपर से कोयले पे थोड़ा सा हम ऑयल डालेंगे और फ़ौरन ही इसको हम ढक्कन से कवर करेंगे कढ़ाई को। और इसको हम इसी तरह छोड़ देंगे तकरीबन पंद्रह मिनट। पंद्रह मिनट के बाद ही हम इसको खोलेंगे। तो ये देखिए जब सारी स्मोक इसकी अपने आप ख़त्म हो जाएगी तभी हम इसको कटोरी को हटाएंगे और ये चिकन हमारा तैयार है। तो बस अब रोटी को भी हम तैयार कर लेंगे। तो इसका मैं पेड़ा पहले निकाल लेती हूँ, सात से आठ मैं पेड़ा इसका बना लूँगी जितना भी बन पाएगा। और जो नॉर्मल रोटियाँ जो हम बनाते हैं जिस साइज़ की और जितनी मोटी या पतली आप बनाते हैं आप अपने हिसाब से इसको बनाइएगा। तो मैंने तो नॉर्मल इसको रोटी को बेला है और ये देखिए इसको बस तवे पे मुझे सेक लेना है और जिस तरह रोटी मैं सेकती हूँ उसी तरह से मुझे इसको सेक लेना है। तो बिल्कुल रोटी की तरह मैंने इस, इसको देखिए इस तरह से सेक लिया है दोनों साइडों से और ये बन गई है। और ये थोड़ा साइज़ में भी मतलब कि मोटाई में भी थोड़ी मोटी है और साइज़ भी इसका ठीक है रोल बनाने के लिए chicken shawarma का। तो एक ये रेडी हो गई, बाकी को भी मैं इसी तरह से बना लूँगी, सभी को सेक लूँगी। और यहाँ पे देखिए छोटा कढ़ाई में मैंने दो टेबलस्पून घी डाला है क्योंकि थोड़ी सी वेजिस मैंने ली है। शावरमा में वेजिस पड़ती हैं तो लिया है मैंने गाजर और स्लाइस में बहुत ही बारीक स्लाइस में कट किया। एक बड़ा प्याज लिया है स्लाइस में, ये भी मैंने कट कर लिया है। तो ये डालेंगे और लो फ्लेम पे इनको सब्जियों को हमें भून लेना है थोड़ा, मतलब एक दो हाथ चलाएंगे, ज़्यादा हमें इसको सौटे नहीं करना है। शिमला मिर्च को भी मैंने डाला है, आधी पीस शिमला मिर्च ली थी। आपको जो सब्जियां पसंद है आप वो वो डालिएगा।
तो यही सब सब्जियाँ जाती हैं, वही सब मैंने लिया, उससे टेस्ट भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा आएगा शावरमा का। तो ये तो ज़रूरी है, ये भी सब्जियाँ भी आप इसको कट करिएगा लेकर और इस तरह से सॉटे हमें थोड़े से घी में इसको कर लेना है ताकि ये सॉफ्ट हो जाए। अगर कच्ची रहेंगी तो सही नहीं रहेगी। बाकी सबको सामान को रेडी करने के बाद बस अब हम, हम अपना शावरमा रोल तैयार कर लेंगे, chicken shawarma. और सिंपल मैं इसमें मेयोनीज़ लगा रही हूँ क्योंकि इसकी सॉस अलग रहती है। उस सॉस की रेसिपी अगर आप चाहते हैं तो आप लोग कमेंट करिएगा, तो मैं उसकी रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। वाइट सॉस होती है। तो ये देखिए बस थोड़ा सा टमाटर केचप, केचप मैंने मिला लिया है मेयोनीज़ के साथ और इस तरह से मैंने फैला दिया पूरी रोटियों पर। और सबसे पहले तो वेजीज रखेंगे और ऊपर से चिकन डाल देंगे फ्राई किया हुआ। और इतनी ज़्यादा खुशबू अभी सारे चिकन में से। और इसको बस इसको हम फोल्ड कर देंगे इस तरह से, ध्यान से फोल्ड करेंगे और इसको हम रैप कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने लिया है रैपर, ये देखिए, क्योंकि रोल है तो इसको रैप करना भी सही रहता है, इस तरह से इजी होता है इसको खाने में। बस ये तैयार हो गया एक पीस, बाकी को भी मैं बना लेती हूँ, बाकी पीसेस को भी। और ऊपर से आप चाहें तो सॉस मेयोनीज़ और लगा सकते हैं। तो ये देखिए ज़बरदस्त सा हमारा, जितना आसान, बहुत ही आसान मैंने आपको बताया तरीका chicken shawarma बनाने का। तो काफ़ी लोग तो बोटियों को इस तरह से कट भी कर लेते हैं, मगर मैंने साबुत डाल दिए क्योंकि चिकन के पीसेस जो हैं वो छोटे ही थे हमारे। और इतना ज़्यादा ये टेस्टी बना था कि जब आप इसको बनाएंगे तभी आपको यकीन होगा कि हाँ ये शावरमा बहुत ही ईजी है बनाने में और खाने में भी ज़बरदस्त है। तो फिर कैसी लगी रेसिपी कमेंट करके बताइएगा। मैं मिलूंगी आपसे अगली रेसिपी की वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।